देश के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जब पद संभाला था तो देश में दलितों को लेकर खूब बात हुई थी। इससे देश की छवि और दलितों के साथ बराबरी के भाव और समान मौके के रूप में खूब प्रचारित प्रसारित किया गया था। उनके मुकाबले में भी दलित महिला नेता थी जिनका नाम था मीरा कुमारी, जो पूर्व उप प्रधानमंत्री बाबू जगजीवन राम की बेटी थी। लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि एक मौका ऐसा भी था आया था जब देश में पहली बार दलित प्रधानमंत्री बनने की कगार पर था, लेकिन ऐसी साजिश हुई कि सबका सब कुछ धरा रहेगा। कांग्रेस के कद्दावर नेता बाबू जगजीवन राम का राजनीतिक करियर एक सेक्स स्कैंडल के चलते बर्बाद हो गया। उनके जीवन भर की कमाई हुई राजनीतिक पूंजी एक झटके में नष्ट हो गई थी। ये सब हुआ था एक स्कैंडल की वजह से। वो स्कैंडल देश का पहला सेक्स स्कैंडल माना जाता है और विवादों में फंसे थे पूर्व उप प्रधानमंत्री जगजीवन राम के बेटे और मीरा कुमारी के भाई सुरेश राम। उस स्कैंडल को छापने वाली मैगजीन का नाम था सूर्या, जिसके एडिटर थीं मौजूदा बीजेपी नेता और सांसद Menka Gandhi. नमस्कार, मैं हूं कुलदीप द्विवेदी और आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी। आज मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूं आपातकाल के बाद की। सन 1977 में आम चुनाव हुए थे। इंदिरा गांधी को देश भर में इमरजेंसी थोपने का खामियाजा इस चुनाव में उठाना पड़ा था और पहली बार देश में गैर कांग्रेसी सरकार अस्तित्व में आई थी। मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री बने थे और बाबू जगजीवन राम ने डिप्टी पीएम का पद संभाला था। जगजीवन राम ने कांग्रेस पार्टी का दामन छोड़कर जनता पार्टी का दामन उससे ठीक पहले ही थाम लिया था। इस बात से इंदिरा गांधी उनसे बहुत नाराज थी। उस वक्त के कई बड़े पत्रकारों का ये भी दावा था कि Menka Gandhi ने सूर्या मैगजीन में सेक्स स्कैंडल का खुलासा किया था, जिसके पीछे इंदिरा गांधी का इशारा था। 1978 में Menka Gandhi की सूर्या मैगजीन में बाबू जगजीवन राम के बेटे सुरेश राम का सेक्स स्कैंडल प्रकाशित किया गया था। इसमें कई तस्वीरें छपी थी, जिनमें मीरा कुमार के भाई सुरेश राम एक यंग कॉलेज स्टूडेंट के साथ आपत्तिजनक अवस्था में दिखाया गया था। रिपोर्ट में दावा किया गया था कि उस वक्त सुरेश राम की उम्र तकरीबन 46 साल थी और वो एक 20 साल छोटी लड़की के साथ एक बिस्तर में थी। उस वक्त कांग्रेस के मुखपत्र नेशनल हेराल्ड के संपादक कोई और नहीं बल्कि Khushwantsingh हुआ करते थे। उनके मुताबिक एक दिन वो दफ्तर में बैठे थे और उनके पास एक लिफाफा आया, उसमें 9 तस्वीरें थी। कई और अखबारों के दफ्तरों में यह आपत्तिजनक तस्वीरों को भेजा गया था, लेकिन उन्होंने इन तस्वीरों को हाथ नहीं लगाया और यानी न छापने का फैसला किया। तब Khushwantsingh ने कहा था कि अगर कामसूत्र में 64 पोजीशन होती हैं तो इस स्कैंडल में 9 तो हो गई हैं। इन तस्वीरों को लेकर भी कई प्रकार की बातें सामने आई थी। किसी ने कहा था कि ये तस्वीरें रियल नहीं थी बल्कि इनके साथ छेड़छाड़ की गई है।
तो कुछ पत्रकारों ने यह भी कहा था कि तस्वीरें खुद सुरेश राम ने खींची थी। बहरहाल सच चाहे जो कुछ हो, लेकिन जगजीवन राम का पॉलिटिकल कैरियर इस स्कैंडल ने खत्म कर दिया था। उनकी बेटी मीरा कुमार उसके बाद लंबे समय तक कांग्रेस में रही। वो लोकसभा स्पीकर भी रही और विवादों से दूर रहने के मामले में काफी हद तक सफल भी रही। कहा जाता है कि इन फोटो के खींचने और अंजाम देने में बड़ी भूमिका पूर्व जदयू नेता शरद यादव और केसी त्यागी की बड़ी भूमिका हुआ करती थी। कहा जाता है कि इस स्कैंडल के बाद जगजीवन राम ने राजनीति से एक तरह से संन्यास ले लिया था। वहीं सुरेश की भी कुछ ही सालों बाद मौत हो गई थी, जबकि उस लड़की का कहीं आता पता नहीं चला था। कहा यह भी जाता है कि उस कांड में सुरेश को पहले शराब पिलाई गई थी और नशे की हालत में उसके साथ ये फोटो खींची गई थी। अब इसकी सच्चाई क्या है ये तो उस वक्त के लोग ही जानते हैं और उस कांड से प्रभावित लोग ही। लेकिन इस कांड ने देश को पहला दलित प्रधानमंत्री बनने से या मिलने से रोक दिया था और उसकी खूब चर्चा भी हुई थी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ। नमस्कार।